Good day to all of you. मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ने इम्प्रेस एडवांस को सही प्रकार से सीखा होगा। एडवांस इम्प्रेस भाग यहीं पर पूरा होता है। अगली क्लास में आप सभी का प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा और उसके बाद Computer Shiksha के द्वारा आपके एक रिटन टेस्ट लिया जाएगा। आज की क्लास में आप सभी एडवांस इम्प्रेस के भाग में जो सिखाया गया है, उन सभी ऑप्शन में से कुछ ऑप्शंस का रिवीजन करेंगे। क्या आप बता सकते हैं इंटरेक्शन ऑप्शंस का उपयोग क्यों करते हैं? इंटरेक्शन ऑप्शंस का उपयोग स्लाइड शो के समय करते हैं क्योंकि इसमें बहुत से ऑप्शंस होते हैं जिनका उपयोग आप अपनी ज़रूरत के अनुसार कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग क्यों करते हैं? स्लाइड ट्रांजिशन विकल्प का उपयोग अपने स्लाइड में स्पेशल इफेक्ट लगा सकते हैं, जैसे कि आप स्लाइड शो की स्पीड को डिफाइन कर सकते हैं, साउंड के लिस्ट को भी दे सकते हैं। जब slide show next slide show को कैसे डिफाइन करना है वह भी आप दे सकते हैं। क्या आप जानते हैं मिनिमाइज प्रेजेंटेशन का उपयोग क्यों करते हैं? इसके द्वारा आप अपने प्रेजेंटेशन फाइल के साइज को रिड्यूस मतलब कि कम कर सकते हैं। इसके द्वारा अपने इमेज को कंप्रेस्ड कर सकते हैं। इसके द्वारा अपने इम्प्रेस की प्रेजेंटेशन की समरी को देख सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्लाइड डिजाइन का उपयोग क्यों करते हैं? स्लाइड डिजाइन से आप स्लाइड के डिजाइन को बदल सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर किसी भी बताए गए तरीके से इम्प्रेस की फाइल को ओपन करें। आइए अब जानते हैं आज की क्लास में क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप सभी rehearse timing, custom animation, colour replacer, area, summary slide और expand slide, master pages, properties, templates, hyperlink, grid, chart और डायरेक्ट प्रिंट फाइल का रिवीजन करेंगे। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आप सबसे पहले चार स्लाइड को इंसर्ट करके दिखाएं और हर एक स्लाइड का डिज़ाइन अलग-अलग होना चाहिए। पहले स्लाइड में आप लेआउट में से टाइटल स्लाइड को लेके अबाउट Computer Shiksha या फिर जो सामने दिखाया जा रहा है पैराग्राफ को टाइप करें। अब आप एक लाइन पर बोल्ड, इटैलिक और फॉन्ट कलर की फॉर्मेटिंग करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो रही है तो वीडियो की मदद से करें। आइए वीडियो को देखकर जो भी अपने लाइन टाइप किया है उसके ऊपर फॉर्मेटिंग करना सीखें। सबसे पहले हम नई स्लाइड को इंसर्ट करेंगे क्योंकि इसमें हमें अलग-अलग कार्य करने हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे कुछ स्लाइड्स को इंसर्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर जहाँ पे फिर हमें इसका स्लाइड को डिजाइन को चेंज करना है। स्लाइड को डिजाइन को चेंज करने के लिए पहले स्लाइड को सेलेक्ट किया, फिर वहाँ पे राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद स्लाइड डिजाइन को सेलेक्ट कर लिया और हमने प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड को सेलेक्ट करके लोड पे क्लिक किया और यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं। इनमें से किसी भी एक स्टाइल को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं एक्शन बैकग्राउंड ऑप्शन सेलेक्ट नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पे जब ये सेलेक्ट नहीं होगा तो ये एक एक स्लाइड पे स्लाइड डिज़ाइन चेंज होता जाएगा। अगर ये सेलेक्ट होगा तो एक साथ सभी स्लाइड का डिज़ाइन ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। जो भी डिज़ाइन आपने सेलेक्ट किया था, वह डिज़ाइन आपकी स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा। इसी प्रकार से दूसरे स्लाइड को भी सिलेक्ट करें, उसका भी डिज़ाइन को चेंज करें। वहाँ पे सेलेक्ट करें, राइट क्लिक करें, राइट क्लिक करने के बाद स्लाइड डिज़ाइन ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। फिर लोड पे क्लिक करें। लोड पे क्लिक करने के बाद प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड पे क्लिक करें। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं। इनमें से किसी भी एक ऑप्शंस को, किसी भी एक डिज़ाइन को आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पे क्लिक करें। जैसे ही ओके के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रीव्यू में वो आपका डिज़ाइन दिखाएगा कि आपका प्रीव्यू डिज़ाइन स्लाइड डिज़ाइन कैसा है। फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जो भी आपका स्लाइड डिज़ाइन है वो आपके स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अगले स्लाइड का भी स्लाइड डिज़ाइन चेंज करें, उस पर राइट क्लिक करें, स्लाइड डिज़ाइन ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, लोड पे जाएँ, प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड ऑप्शन को सिलेक्ट करें, किसी भी एक स्लाइड को आप सिलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक करें। हमने यहाँ पे एक डिज़ाइन को सिलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक किया, फिर ओके पे क्लिक कर देंगे। वह डिज़ाइन हमारी स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर से अगली स्लाइड को भी डिज़ाइन चेंज करने के लिए हम फिर से राइट क्लिक करेंगे, स्लाइड डिज़ाइन ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, लोड पे क्लिक करेंगे। लोड पे क्लिक करने के बाद प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड, यहाँ पे किसी भी एक स्टाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, वह डिज़ाइन यहाँ प्रीव्यू में आ जाएगा। फिर ओके पे क्लिक करेंगे तो वह स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें पैराग्राफ पे फॉर्मेटिंग करना है। पैराग्राफ पे फॉर्मेटिंग करने के लिए आप जहाँ पे भी पैराग्राफ लिखे हैं वहाँ पे क्लिक करें, उस स्लाइड को सिलेक्ट कर लें, फिर टेक्स्ट को सिलेक्ट करें। सेलेक्ट आप किसी भी प्रकार से कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें बोल्ड करना है तो आप फॉर्मेटिंग टूल बार पे जाएं, बोल्ड विकल्प को सिलेक्ट करें, जो भी आपकी लाइन है वह बोल्ड हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अगर इसको इटैलिक की फॉर्मेटिंग में करना है तो आप आई लिखे विकल्प को सिलेक्ट करें, या इसके लिए आप कंट्रोल प्लस आई विकल्प को भी शॉर्टकट कमांड यूज कर सकते हैं। इसी प्रकार से अंडरलाइन करें। अंडरलाइन करने के लिए standard tool formatting tool bar के यू लिखे ऑप्शन पे जाएं, वहां पे क्लिक कर दें। या इसके लिए आप shortcut command control plus U का भी उपयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इसके ऊपर तीनों फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इस पर बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन ये तीनों फॉर्मेटिंग किया। अगर इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसा आपकी फॉर्मेटिंग पसंद है आप इसके अंदर वैसा फॉर्मेटिंग कर सकते हैं।
हमने फिर से इसको सेलेक्ट किया, पैराग्राफ को सेलेक्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में देख सकते हैं। फिर ए लिखे ऑप्शन जो फॉन्ट कलर का होता है वहाँ पे गए, वहाँ पे क्लिक किया तो कलर बॉक्स आ गया। जिस कलर को भी आपको अपने फॉन्ट कलर चाहिए आप उस कलर को सिलेक्ट कर लें, आपको फॉन्ट, आपका टेक्स्ट उसी कलर में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से हमने इस पर फॉर्मेटिंग भी कर लिया। तो इस प्रकार से आप bold, italic, underline, font colour और आप स्लाइड डिजाइन कर सकते हैं। क्या आप सभी ने बताए गए कार्यों को कर लिया है या नहीं? अब आप सभी स्लाइड पर कस्टम एनिमेशन लगाएँ, जैसे कि आपका टेक्स्ट स्टाइल में शो हो और अपने जो भी चित्र को इंसर्ट किया है उस पर अलग-अलग इफेक्ट के साथ शो हो और फिर उसे अपने टीचर को दिखाएँ। अगर कस्टम एनिमेशन लगाने में कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर कस्टम एनिमेशन का उपयोग करना सीखते हैं। कस्टम एनिमेशन के लिए आप जिस ऑब्जेक्ट पे भी या जिस स्लाइड पे भी या जिस पैराग्राफ पे भी आपको एनिमेशन लगाना है, पहले उस स्लाइड या उस पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें। अभी आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे कोई भी ड्राइंग नहीं बनाया था, तो हमें किसी भी चित्र पे बनाना है, उसके लिए हमने सबसे पहले यहाँ पे ड्राइंग को बनाया। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे एक स्लाइड को सेलेक्ट किया, उसको ब्लैंक लेआउट किया और यहाँ पे हमने एक इमेज को बना लिया। इसी प्रकार से आप भी स्लाइड पे अगर आपने ड्राइंग नहीं बनाया है तो आप उस पर अलग-अलग किसी प्रकार का शेप बना लें, जो भी आपको पसंद है। आप ड्राइंग टूल बार की मदद से अलग-अलग शेप ड्रॉ कर सकते हैं या फिर पिक्चर पे जाके किसी भी आप पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने सेकंड और थर्ड स्लाइड पे दो शेप को ड्रॉ किया, फिर अगले स्लाइड को हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे इसे भी हमने ब्लैंक लेआउट किया। ब्लैंक लेआउट करने के बाद हमने इसे टाइटल स्लाइड में कन्वर्ट किया और फिर हम इस पे पिक्चर को इंसर्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया, पिक्चर ऑप्शन को सिलेक्ट किया, फ्रॉम फाइल पे गए, किसी भी एक पिक्चर को सिलेक्ट करके उसे ओपन पे क्लिक किया, वह पिक्चर हमारे स्लाइड पे इंसर्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। क्योंकि हमने इसको टाइटल में लिया था तो इसीलिए ये सिर्फ टाइटल में आया, हमें पूरे पे चाहिए तो इसे हम ब्लैंक करेंगे। फिर से हम पिक्चर ऑप्शन को इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया, पिक्चर ऑप्शन को सिलेक्ट करके किसी भी एक पिक्चर को सिलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद ओपन पे क्लिक किया तो आप देखेंगे वो पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट हो गया। तो इस प्रकार से हमने तीन अलग अलग प्रकार के शेप्स को या पिक्चर को हमने यहाँ पे ड्रॉ किया। अब हमें इन पे कस्टम एनिमेशन को लगाना है, इसीलिए हमने पहले स्लाइड को सिलेक्ट किया, उसको सिलेक्ट किया, जो भी लाइन लिखा हुआ है इस लाइन को हमें कस्टम एनिमेशन लगाना है। सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं ऐड का ऑप्शन आया। ऐड के ऑप्शन के अंदर अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिया हुआ है। इनमें से किसी भी एक एनिमेशन को हम सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी एनिमेशन आपको अपने स्लाइड या पैराग्राफ पे लगाना है। फिर यहाँ पे ये स्पीड का ऑप्शन है, आप इसकी स्पीड को आप कंट्रोल कर सकते हैं कि जो अभी एनिमेशन है उसकी कितनी स्पीड होनी चाहिए। इसी प्रकार से आप दूसरे स्लाइड को भी आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करें। अगर इस ऑब्जेक्ट पे आपको आपको एनिमेशन लगाना है तो यहाँ से आप अलग अलग प्रकार के एनिमेशन लगा सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एंट्रेंस विकल्प को सेलेक्ट किया, यहाँ पे अलग अलग प्रकार का एनिमेशन दिया हुआ है। हमने एक एनिमेशन को सेलेक्ट किया, फिर उसके स्पीड को हमने यहाँ पे मीडियम किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। इसी प्रकार से हमने फिर से अगले स्लाइड को हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ऐड पे क्लिक किया। एंट्रेंस में से किसी भी एक एनिमेशन को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अगर आपको उसको स्पीड को कंट्रोल करना है तो आप उसकी इसकी स्पीड यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, फिर ओके पे क्लिक कर दें। फिर अगले पिक्चर को आप सेलेक्ट कर लें। उसको पिक्चर को सेलेक्ट करने के बाद अगर उस पर आपको एनिमेशन लगाना है, यहाँ एनिमेशन में से आप कोई भी एक एनिमेशन को आप सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एनिमेशन को सेलेक्ट करने के बाद अगर आपको स्पीड कंट्रोल करना है तो आप यहाँ से स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। फिर ओके पे क्लिक कर दें। इन सभी स्लाइड्स पे कस्टम एनिमेशन लग गया है। इसको देखने के लिए आप सभी को स्लाइड शो करना होगा। उसके लिए आप F5 press करें। F5 press करने के बाद आप डाउन स्क्रॉल करें तो आप देखेंगे जो भी आपकी स्लाइड है, जो भी एनिमेशन आपने लगाया है वो एनिमेशन प्ले होने लग जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप वीडियो में देख सकते हैं, जैसे हम डाउन एरो की का यूज कर रहे हैं वो इमेज आ रहा है और इस इमेज के ऊपर जो भी आपने एनिमेशन लगाया है वो एनिमेशन प्ले हो रहा है। तो इस प्रकार से आप कस्टम एनिमेशन का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी आगे कुछ और नए स्लाइड को इंसर्ट करें और उस पर कुछ नए चित्र को इंसर्ट करें और उसके फॉर्मेट को चेंज करें। अब आप किसी स्लाइड पर कलर रिप्लेसर विकल्प का अभ्यास करें और बताएँ कि उससे क्या हुआ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब कुछ नए स्लाइड को इंसर्ट करते हैं और उसके ऊपर कुछ ड्राइंग बनाते हैं और उसकी फॉर्मेटिंग को भी बदलते हैं। इसके लिए सबसे पहले जहाँ पे भी आपको स्लाइड को इंसर्ट करना है वहाँ पे उस स्लाइड को सिलेक्ट कर लें, वहाँ पे राइट क्लिक करें और न्यू स्लाइड को सिलेक्ट कर लें।
जैसे ही न्यू स्लाइड को सिलेक्ट करेंगे तो आपके पास एक नई स्लाइड आ जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ प्रॉपर्टी पे क्लिक करके लेआउट के ऑप्शन ले आए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसे ब्लैंक करना चाहते हैं तो ब्लैंक लेआउट को सिलेक्ट कर लें। आप इस पर अगर किसी भी प्रकार की ड्राइंग बनाना चाहते हैं तो ड्राइंग को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने ड्राइंग टूल बार में से कोई एक शेप को सिलेक्ट किया और इसके अंदर ड्रॉ कर दिया। आप भी इस तरीके से कोई सी भी ड्राइंग बना सकते हैं। अगर इसके अंदर फॉर्मेटिंग करना है तो आप line and filling tool bar की मदद से इसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अगर आपको इसका कलर चेंज करना है तो आप कलर चेंज कर सकते हैं। अगर इसका आउटलाइन चेंज करना है तो आप आउटलाइन चेंज कर सकते हैं। अगर लाइन के डिज़ाइन को बदलना है तो आप लाइन के डिज़ाइन को भी बदल सकते हैं। हमने इसके अंदर कलर फिल किया, हमने एक पैटर्न को चूज़ किया, आप देख सकते हैं। फिर हमने इसके आउटलाइन का कलर भी चेंज किया। आप चाहें अपने अकॉर्डिंग कोई भी इसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो हमने यहाँ पे एक नई स्लाइड को इंसर्ट किया और इसके अंदर हमने एक ड्राइंग को बनाया और इसके अंदर हमने फॉर्मेटिंग भी किया। तो इस प्रकार से आप भी एक स्लाइड को इंसर्ट करके उसके अंदर फॉर्मेटिंग और उसके आउटलाइन को भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, कलर रिप्लेसर की मदद से आप जो भी आपने पिक्चर इंसर्ट किया है उसके बैकग्राउंड के कलर को रिप्लेस कर सकते हैं या उसके किसी भी पिक्चर के कलर को आप दूसरे कलर के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपके पास पिक्चर इंसर्ट होनी चाहिए। अगर आपने पिक्चर को इंसर्ट नहीं किया तो सबसे पहले एक पिक्चर को इंसर्ट कर लें। हमने यहाँ पे सबसे पहले पिक्चर को इंसर्ट किया हुआ है, पहले से हमने इस पिक्चर को इंसर्ट किया था। अब हम चाहते हैं कि इसके कलर को रिप्लेस करना। इसके कलर को रिप्लेस करने के लिए आप सभी को कलर रिप्लेसर का उपयोग करना होगा। सबसे पहले इस पिक्चर को सेलेक्ट कर लें, टूल्स विकल्प पे क्लिक करें और कलर रिप्लेसर ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा कलर रिप्लेसर का। यहाँ पे पिट का ऑप्शन है, यहाँ से आप किसी भी कलर को पिक कर सकते हैं। हमने इस कलर को पिक किया, अब हमें इसे रिप्लेस करना है इस कलर को दूसरे कलर के साथ, तो हमने सबसे पहले इस कलर को पिक कर लिया। पिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिप्लेस विद का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के कलर दिए हुए हैं। किसी भी एक कलर को आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद रिप्लेस पे क्लिक कर दें। जैसे ही रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जिस कलर को आपने सेलेक्ट किया था वह उस कलर के साथ रिप्लेस हो गया। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है वह कलर उस पिक्चर पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
इस प्रकार से आप कलर रिप्लेसर का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी स्लाइड पर स्लाइड ट्रांजिशन का अभ्यास करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से स्लाइड ट्रांजिशन के उपयोग करना सीखते हैं कि स्लाइड ट्रांजिशन से क्या होता है। इसके लिए सबसे पहले स्लाइड शो पे क्लिक करें, फिर अपने पॉइंटर को स्लाइड ट्रांजिशन पे लेके आएँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग प्रकार के इफ़ेक्ट्स दिए हुए हैं। आप इन इफ़ेक्ट्स को अपने फ़ाइल पे लगा सकते हैं। आप इन इफ़ेक्ट्स को अपने हर एक स्लाइड पे लगा सकते हैं। उसके साथ में आप साउंड को भी आप यहाँ पे इफ़ेक्ट के रूप में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक इफ़ेक्ट को लगाया, फिर यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट को भी हमने एक सेलेक्ट किया। इसी प्रकार से दूसरे स्लाइड को सिलेक्ट किया, फिर किसी भी एक इफ़ेक्ट को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के इफ़ेक्ट्स दिए हुए हैं, आप राइट साइड में देख सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर साउंड इफ़ेक्ट लगाना है तो आप यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आप साउंड इफ़ेक्ट सेलेक्ट करेंगे वो आपको साउंड इफ़ेक्ट आपके स्लाइड पे सुनाई देगा। इसी प्रकार से आप अगले स्लाइड को फिर से सेलेक्ट करें। स्लाइड को सेलेक्ट करने के बाद कोई भी इफ़ेक्ट को सेलेक्ट कर लें। अगर इस पर आपको साउंड इफ़ेक्ट लगाना है तो यहाँ से किसी भी एक साउंड इफ़ेक्ट को आप सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। वह इफ़ेक्ट आपके स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें। इस पर आपको किसी भी प्रकार के इफ़ेक्ट चाहिए तो आप इस इफ़ेक्ट को सेलेक्ट कर लें यहाँ से। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशंस दिए हुए हैं, इफ़ेक्ट दिए हुए हैं, आप इनको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इस पर आपको साउंड अप्लाई करना है तो आप यहाँ पे साउंड का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से साउंड भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे अभी आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि ये रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो है, इसीलिए आपको यहाँ पे साउंड सुनाई नहीं दे रहा होगा। जब आप खुद से करेंगे तो आपको वहाँ पे आपको साउंड भी सुनाई देगा। यहाँ से फिर से आप अलग से किसी भी इफेक्ट को आप सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद फिर अगर इस पर साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो साउंड इफेक्ट को सेलेक्ट कर लें। जो भी इफेक्ट आपने सेलेक्ट किया है वो आपके स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा। अब इसको चेक करने के लिए आप सभी को स्लाइड शो करना होगा। जब आप स्लाइड शो करेंगे और डाउन एरो की का यूज़ करेंगे तो आप एक एक स्लाइड को आप उन इफेक्ट्स को देख सकते हैं और जो भी आपने साउंड इफेक्ट लगाया था आप उस साउंड को आप सुन सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे स्लाइड शो कर रहे हैं। स्लाइड शो करने के बाद एक एक स्लाइड को हम डाउन एरो की से देख रहे हैं तो वो सारे इफेक्ट्स हमें दिखाई दे रहे हैं और साउंड भी आपको सुनाई देगा। तो इस प्रकार से आप ट्रांजिशन की मदद से, स्लाइड ट्रांजिशन की मदद से आप अलग अलग प्रकार के इफ़ेक्ट्स को आप देख सकते हैं और उसके ऊपर स्लाइड, उसके ऊपर साउंड के इफ़ेक्ट को भी आप लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी समरी स्लाइड का उपयोग करके दिखाएँ और बताएँ इससे क्या होता है। अगर समरी स्लाइड को बनाने में कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो की मदद से सीखें कि समरी स्लाइड का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से समरी स्लाइड के बारे में सीखते हैं कि समरी स्लाइड से क्या होता है। समरी स्लाइड की मदद से आप जितने भी आपने स्लाइड बनाए हैं, उसके अंदर जो भी टाइटल लिखा हुआ है, उन सारे टाइटल को एक अलग स्लाइड में उनका समरी बना के दिखाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में भी दिखाया जाएगा। हमारे पास यहाँ पे पहले स्लाइड है, हमने वहाँ पे कुछ टाइटल लिखा है, हमने अगले स्लाइड को सिलेक्ट किया, वहाँ पे हमने एक फेस को बनाया था। अब हम यहाँ पे टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट करके उसका कुछ टाइटल लिख लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने स्माइली यहाँ पे टाइटल में स्माइली टाइप किया। फिर से हमने अगले स्लाइड को सिलेक्ट किया, यहाँ पर भी देख सकते हैं यहाँ पे एक ड्राइंग बना हुआ है, हम चाहते हैं कि इसका कुछ टाइटल लिखें, इसके लिए हमने टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट किया और इसके टाइटल में हम कुछ कुछ भी आप टाइप कर सकते हैं। हमने यहाँ पे नोट, यहाँ पे आप कुछ भी टाइटल दे सकते हैं, जो भी अपने इमेज को ड्रॉ किया है आप उसका टाइटल देना चाहते हैं आप उसका टाइटल दे सकते हैं, कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं आप। हमने यहाँ पे अ डायरी टाइप किया। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे पास तीन स्लाइड है। हमने एक में डायरी, एक में स्माइली और एक में जो हमने पैराग्राफ टाइप किया था वहाँ पे एक टाइटल ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है। अब हम चाहते हैं समरी स्लाइड की मदद से जो भी ये टाइटल लिखा है वो वो एक अलग स्लाइड पे इस सारे टाइटल को दिखाई दे। तो इसीलिए हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया और समरी स्लाइड पे क्लिक कर दिया। जैसे ही हम समरी स्लाइड पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे एक अलग से स्लाइड इंसर्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अलग से स्लाइड यहाँ पे इंसर्ट हुआ है। जितने भी हमने टाइटल में कुछ टाइटल लिखा था उनका अलग से यहाँ पे समरी बन के आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तीनों स्लाइड का जो टाइटल है वो टाइटल यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप समरी स्लाइड का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी समरी स्लाइड में जो भी समरी दी गई है उसे हर एक स्लाइड के टाइटल में बदल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से समरी स्लाइड को टाइटल स्लाइड में कन्वर्ट करना सीखें। जैसे कि आप देख सकते हो जब हमने समरी स्लाइड का उपयोग किया था एक अलग से स्लाइड बनकर आया, उसके अंदर जो भी हमने समरी लिखा था वो कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। अब हमें इसको टाइटल में कन्वर्ट करना है तो इसके लिए हम इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे और एक्सपेंड स्लाइड पे क्लिक कर देंगे। तो आप देखेंगे जितने भी समरी लिखा हुआ था उसको अलग अलग टाइटल में कन्वर्ट कर देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अ डायरी, स्माइली, इसको टाइटल में कन्वर्ट कर दिया। और फिर only you can change yourself जो हमने टाइटल दिया था, उन सभी टाइटल को ये अलग अलग स्लाइड में कन्वर्ट कर दिया। तो इस प्रकार से आप एक्सपेंड स्लाइड की मदद से जो भी समरी को बनाया था, उसको आप अलग अलग स्लाइड के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आप फिर से एक नए स्लाइड को इंसर्ट करें और अपने डेस्कटॉप पर से अथवा डॉक्यूमेंट से किसी भी दूसरे फ़ाइल को इंसर्ट करके दिखाएँ। याद रहे कि फ़ाइल की एड्रेस की जगह पर उसका नाम आना चाहिए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से हाइपरलिंक को इंसर्ट करना सीखते हैं कि हाइपरलिंक को अपने फ़ाइल पे कैसे लगाते हैं। इसको आप दो तरीके से लगा सकते हैं, एक इंसर्ट मेन्यू में जाकर और एक स्टैंडर्ड टूल बार में जाके। हम यहाँ पे इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर हाइपरलिंक विकल्प को सिलेक्ट करेंगे। हाइपरलिंक को सिलेक्ट करने के बाद फिर ये ओपन फ़ाइल है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ से फ़ाइल, बहुत सारी फ़ाइल है, वो ओपन हो जाएगी। जिस लोकेशन पे भी आपकी फ़ाइल है, उस लोकेशन को आप सेलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे डेस्कटॉप को सेलेक्ट किया। डेस्कटॉप को सेलेक्ट करने के बाद हमने एक फ़ाइल को सेलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप किसी भी फ़ाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसको आप लिंक के द्वारा अटैच करना चाहते हैं। फिर ओपन पे क्लिक कर दें। ओपन पे क्लिक करने के बाद जहाँ पे टेक्स्ट लिखा है, यहाँ पे अगर आप चाहते हैं लिंक की जगह आपका नाम आए तो यहाँ पे आप नाम टाइप कर सकते हैं। हमने यहाँ पे Computer Shiksha को टाइप किया। आप अपना नाम यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। नाम टाइप करने के बाद आपको अप्लाई, फिर उसके बाद क्लोज पे क्लिक कर देना है। हमने जैसे ही अप्लाई पे क्लिक किया, आप देख सकते हो जो भी लिंक था, जो भी नाम टाइप किया था वो यहाँ से हट गया। इसके लिए हमें फिर से फ़ाइल को सिलेक्ट करना होगा, इसलिए ओपन फ़ाइल पे फिर से जाएँ, फिर से किसी एक फ़ाइल को सिलेक्ट कर लें, फिर ओपन पे क्लिक करें, फिर से जहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ वहाँ टेक्स्ट पे नाम लिखें, अप्लाई पे क्लिक करें। अभी देखते हैं ये लिंक यहाँ से नहीं हटा, फिर क्लोज पे क्लिक कर दें। तो आप देखें जो भी आपने नाम टाइप किया था उस नाम का लिंक बन के यहाँ पे आपके स्लाइड पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। क्योंकि हमने यहाँ पे कंटेंट स्लाइड लिया हुआ इसलिए अभी हमें दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए हमने कंटेंट स्लाइड को यहाँ पर सेलेक्ट किया, फिर इसको डिलीट कर दिया। जैसे हमने डिलीट कर दिया तो आप देखते हैं जो हमने Computer Shiksha का लिंक बनाया था वो यहाँ पे आ गया। जब मैं इस पे लिंक पे क्लिक करेंगे, जब भी आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, जो भी आपकी फ़ाइल है वो फाइल यहाँ से ओपन हो जाएगी।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इस पर कंट्रोल को बटन को प्रेस किया और एक बार लेफ़्ट बटन दबाया तो ये फ़ाइल यहाँ से ओपन हो गया। तो यह फ़ाइल यहाँ से ओपन हो गया। तो इस प्रकार से आप हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं। हाइपरलिंक के द्वारा आप किसी भी फ़ाइल को अपने स्लाइड पे लिंक के द्वारा अटैच कर सकते हैं। आप चाहें लिंक के द्वारा लिंक की जगह पे अपना नाम भी यहाँ पे लिख सकते हैं। इस प्रकार से आप हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं। अब अपने फ़ाइल को डेस्कटॉप पर सेव विकल्प की मदद से एम एस पावर पॉइंट में सेव करके दिखाएँ। अगर सेव विकल्प से एम एस पावर पॉइंट में फ़ाइल को सेव करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। ये वीडियो की मदद से इम्प्रेस की फ़ाइल को किसी दूसरे डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट करना सीखें। हमें इसे पावर पॉइंट में कन्वर्ट करना है। इसके लिए आप सभी को फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक किया। फिर इसके बाद विजार्ड ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। विजार्ड ऑप्शन पे सिलेक्ट करने के बाद आप सभी को डॉक्यूमेंट कन्वर्टर ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके के बॉक्स दिखाई देगा। हमने माइक्रोसॉफ्ट ऑफ़िस को सिलेक्ट किया, जिसमें भी आपको कन्वर्ट करना है उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर ले। पावर पॉइंट डॉक्यूमेंट में हमें करना है तो हमने पावर पॉइंट ऑप्शन को सिलेक्ट किया। फिर इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। हमें टेम्पलेट्स को कन्वर्ट नहीं करना, हमें डॉक्यूमेंट्स को कन्वर्ट करना है, इसीलिए हमने इस टेम्पलेट ऑप्शन को यहाँ से हटा दिया। डॉक्यूमेंट में यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर पॉइंट डॉक्यूमेंट, जहाँ से भी आपको फ़ाइल को इंपोर्ट करना है वहाँ से आप उस लोकेशन से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपकी फ़ाइल है। फिर नीचे ऑप्शन सेव टू है, जहाँ पे आप सेव करना चाहते हैं, जहाँ पे भी आप डॉक्यूमेंट को सेव करना चाहेंगे उस उस लोकेशन को आप सेलेक्ट कर लें। हमें डेस्कटॉप पे सेव करना था तो हमने डेस्कटॉप पे तो हमने डेस्कटॉप को सेलेक्ट कर लिया। फिर ओके पे क्लिक कर दें, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करें और कन्वर्ट पे क्लिक कर दें। तो इस प्रकार से आप डॉक्यूमेंट कन्वर्टर विजार्ड ऑप्शन के डॉक्यूमेंट कन्वर्टर ऑप्शन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं।
अब आप अपनी फ़ाइल के साइज़, फ़ाइल के लोकेशन, फ़ाइल की डेट जैसे फ़ाइल के बारे में बताएँ। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि आपका आंसर सही है या नहीं। आइए वीडियो की मदद से प्रॉपर्टी ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं। अगर आपको date, time, slide number, page, file save है यानी ये सब चेक करना है तो आप प्रॉपर्टी ऑप्शन का उपयोग करेंगे। इसके लिए आप सभी को फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करना है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक किया। फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टी विकल्प को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको जनरल ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे ही जनरल ऑप्शन को आप सिलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे जिस नाम से भी फ़ाइल सेव है वो आपको यहाँ पे नाम शो करेगा। अनटाइटल वन हमने इसी नाम से सेव किया है। फ़ाइल के टाइप दिखाएगा किस तरीके की फ़ाइल है, प्रेजेंटेशन की फ़ाइल है, कहाँ पे सेव है, डेस्कटॉप पे सेव है, फ़ाइल का साइज़ कितना है आपको यहाँ पे साइज़ दिखाया जाएगा। किस डेट को क्रिएट किया गया है वो भी आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। तो इस प्रकार से आप इन सभी चीज़ों को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रॉपर्टी ऑप्शन की मदद से फ़ाइल कब सेव हुआ है, फ़ाइल का साइज़ कितना है, ये किस प्रकार की फ़ाइल है, ये सब चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने फ़ाइल को क्लोज़ करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने इम्प्रेस के एडवांस ऑप्शंस का पूरा रिवीजन किया। कल की क्लास में आप सभी उपस्थित रहें, क्योंकि जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगली क्लास में आपका प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा। अगर कोई भी छात्र अनुपस्थित रहता है, वह Computer Shiksha के द्वारा जो रिटन टेस्ट लिया लिया जाएगा, मान्य नहीं होगा।